So hey guys welcome back to our video channel और आज वीडियो unboxing और रिव्यू करने वाले हैं Fire Boltt Hulk Bluetooth smart calling smart watch का। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास ये वॉच है ब्लैक कलर में। तो चलिए इसको फटाफट अनबॉक्स कर लेते हैं और इसका रिव्यू देते हैं, आपको इसके फीचर्स के बारे में बताएंगे आगे चल के वीडियो में। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी आपको तो वीडियो को लाइक करेगा, अपने फ्रेंड के Share भी करेगा और चैनल पर नए तो प्लीज चैनल को Subscribe भी करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, अनबॉक्स करते हैं। सबसे पहले इसके आउटर बॉक्स पे थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का बॉक्स है इसका और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा Fire Boltt Hulk Bluetooth calling smart watch. और यहाँ पे कुछ इस तरह की SmartWatch होने वाली है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे 45.22 mm की डिस्प्ले है इसमें और इसमें आपको AMOLED display, always on display आपको मिलने वाली है, जो कि फिर 550 निट्स ब्राइटनेस के साथ आपको मिलने वाली है। तो बाकी नजर डाल लेते हैं यहाँ पे, जैसे आपको देखने मिल जाएगा हार्ट रेट ट्रैकिंग भी आपको देखने मिल जाएगी, SpO2 sensor मिल जाता है आपको और 120 से भी ज्यादा स्पोर्ट्स मोड आपको देखने को इसमें मिल जाएंगे। और बाकी कुछ डब्बे में कुछ खास नहीं है। बाकी इसमें कुछ फीचर्स दिखे हुए हैं यहाँ पे, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे स्लीप मॉनिटरिंग है और स्मार्ट नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा, कैमरा कंट्रोल मिल जाता है, इनबिल्ट माइक और स्पीकर भी आपको मिल जाता है, क्योंकि ये कॉलिंग वॉच है तो उसमें आपको माइक और स्पीकर दोनों मिल जाते हैं। IP67 water rating मिल जाती है आपको और वेदर अपडेट्स को भी आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी इसको आप अनबॉक्स करने के बाद मैं आपको बताता हूँ सारी जानकारी। चलिए फटाफट इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। अनबॉक्स करने के बाद आपको यहाँ पे वॉच देखने को मिल जाएगी, तो इसको हटाते हैं और ये रही वॉच हमारी, तो इसको भी साइड में रखते हैं। बाकी चीज़ें देख लेते हैं बॉक्स में आपको क्या क्या देखने को मिल जाता है। तो इसमें आपको देखने को मिल जाएगी एक यूज़र मैनुअल, आप इसे पढ़ सकते हैं अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है इसे सेटअप करने में। बाकी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, बाकी मैं सब कुछ आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में आपको। तो इसको साइड में रखते हैं और आपको इसमें कुछ कूपन्स मिल जाएंगे, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पे आपको स्पॉटिफाई और गाना का, प्ले अनलिमिटेड गेम्स का, जो भी इसका Fire Boltt का ऐप है उसका सब्सक्रिप्शन देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे आपको गाना का सब्सक्रिप्शन देखने को मिल जाएगा, एक Fire Boltt का और आपको एक कार्ड देखने को मिल जाएगा जिसमें आप वारंटी क्लेम कर सकते हैं, वारंटी कार्ड है। और यहाँ पे आपको एक मूवी कूपन भी आपको देखने को मिल जाता है, आप इसे भी रिडीम कर सकते हैं। और बाकी आपको बॉक्स में आपको एक चार्जर देखने को मिल जाएगा जो कि आपको पोको पिन देखने को मिल जाएगा। इसमें इसमें दो पिन चार्जर है ये, आप देख सकते हैं जैसे इसे, और कुछ इस तरह का यूएसबी टाइप चार्जर आपको मिल जाएगा। और बाकी कुछ बॉक्स में नहीं है, इसको साइड में करते हैं और बात करते हैं अपनी मेन वॉच की। तो कुछ इस तरह की हमारी वॉच है। चलिए पहले इसको अनरैप कर लेते हैं। ये चलिए अब इसे ऑन कर लेते हैं। ऑन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। फिलहाल तो मैंने यहाँ पे आप इसका वॉलपेपर चेंज कर रखा हुआ है, थीम जो है आपको कुछ अलग थीम देखने को मिलेगी, वो भी आपको दिखा दूंगा मैं। चलिए इसके फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं, आपको इस वॉच में क्या-क्या देखने को मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं ये इसका मेन वॉलपेपर देखने को आपको मिल जाएगा। मैंने कुछ इस तरह से सेट कर रखा है इसका वॉलपेपर। इसमें आपको कैलोरीज भी यहीं दिख जाएंगी, इसको बैटरी परसेंट भी आपको देखने को मिल जाएगा, कितने आप स्टेप्स आप चले हुए हैं, कितने किलोमीटर हुआ है, हार्ट रेट मॉनिटरिंग आपको देखने को मिल जाएगी यहाँ पे। और यहाँ पे टाइम, डेट और डे भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो मुझे ये कुछ अच्छा लग रहा था वॉलपेपर, तो मैंने ये सेट कर रखा है। बाकी आप अपने मन से कुछ कस्टम वॉलपेपर है वो भी सेट कर सकते हैं। इसके ऐप के बारे में भी मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए इसके बारे में कुछ और थोड़ा जान लेते हैं। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे आपको ऊपर से अगर आप स्लाइड करोगे तो यहाँ पे आपका इसको नोटिफिकेशन पैनल ऑन होकर मिल जाएगा।
और यहाँ पे आपको डेट देखने को मिल जाएगी, यहाँ पे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का फीचर आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे वाइब्रेट का ऑप्शन मिल जाएगा, अगर आप वाइब्रेट करते हैं तो आपको कॉल्स और नोटिफिकेशंस नहीं आएंगी, ऑन कर ऑफ कर देते हैं तो आपको कॉल नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पे आपको थिएटर मोड भी देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपका वाइब्रेशन और ब्राइटनेस डाउन हो जाएगी, वाइब्रेशन ऑफ हो जाएगा। बाकी यहाँ पे आप यहाँ पे ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा आपको ब्राइटनेस मिल जाती है, 550 निट्स की ब्राइटनेस आपको देखने को मिल जाएगी, तो काफ़ी बेहतर आपको डे लाइट में भी आपको देखने को वॉच मिलेगी। बाकी यहाँ टॉर्च का ऑप्शन मिल जाता है, अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो ये टॉर्च फिलहाल तो अभी मैं दिखा नहीं सकता क्योंकि लाइटिंग में हूँ मैं, बाकी आपको एन मौके के वक्त में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बाकी और फीचर्स की बात करें, यहाँ पे आपको वेदर अपडेट्स मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करोगे तो आप नेट को नेट से कनेक्ट करना पड़ेगा आपको इससे ऐप के थ्रू, तो आप इसमें वेदर अपडेट्स भी ले सकते हैं। बाकी बात करें यहाँ पे सेटिंग्स आपको देखने को मिल जाता है, इसको बाद में देखेंगे, फिलहाल बैक आते हैं। और अगर आप यहाँ पे लेफ्ट स्वाइप करते हैं तो यहाँ पे आपको क्विक एक्शन बटन आपको देखने को मिल जाएंगे, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो क्विक एक्शन बटन आपको देखने को मिल रहे होंगे। आप इसमें से जाके आपको जो अपने रिसेंट ऐप ओपन करे होंगे आप वो चेकआउट कर सकते हो। बाकी अगर बात करें, अगर आप नीचे से स्वाइप करते हो आपको तो यहाँ पे आपको मैसेज नोटिफिकेशन जो भी आते हैं यहाँ पे वो आपको देखने को मिल जाएंगे। और यही बात अगर आप राइट पे स्वाइप करते हो तो यहाँ पे आपको कुछ और फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे ए आई वॉच का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके लिए आपको ऐप से कनेक्ट करना पड़ेगा, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा आगे वीडियो में। बाकी यहाँ पे आप कितने स्टेप्स काउंट करें हैं, कितना आप चलो पूरे दिन में वो ट्रैक करता है। बाकी स्लीप ट्रैकिंग भी आपको मिल जाती है, हार्ट रेट ट्रैकिंग मिल जाती है। चलो इसको आपको चेक करा के दिखा देता हूँ मैं कि ये हैंड के अलावा किसी और ऑब्जेक्ट्स पे काम करती है या नहीं करती है। चलिए यहाँ पे रख लेते हैं टेबल पे ही। तो जैसे यहाँ पे देख सकते हैं इसने टेबल का हार्ट बीट नहीं बताया है, तो मतलब यहाँ पे सेंसर्स के काफ़ी अच्छे से काम कर रहे हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे इसने बताया, जैसे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ऑन करा हार्ट बीट और इसने नोटिफिकेशन दे दिया है please wear on your wrist and try again. तो काफ़ी अच्छे सेंसर्स के वर्क कर रहे हैं। बाकी अगर हम बात करें इसकी एस पी ओ टू की, तो इसको भी चेक कर लेते हैं एक बार रख के कि ये सही से काम कर रहे हैं या नहीं। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने रख दिया, इसने भी यहाँ पे अलर्ट दे दिया आपको कि please wear on your wrist and try again. तो ये भी सेंसर काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। बाकी और ऑप्शंस की बात करें जाए तो आप यहाँ पे स्लाइड करते जाओगे, जैसे आप देख सकते हो एस पी ओ टू आपको देखने वेदर अपडेट्स भी आपको देखने मिल जाएंगी, स्टॉप वॉच का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है, कैलकुलेटर का भी ऑप्शन इसमें मिल जाता है, ये काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पे प्लेयर मैंने एक्स्ट्रा ऐड कर रखा है ये फीचर, प्लेयर आप म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हो यहाँ से। इसमें एक ड्रॉबैक है कि यहाँ पे आप वॉल्यूम कंट्रोल नहीं कर सकते हो, आप डाउन नहीं कर सकते हो, सिर्फ गाने को चेंज कर सकते हो, कौन सा गाना बज रहा है ये भी आप नहीं देख सकते हो। तो इसका ड्रॉबैक यहाँ पे एक नजर आता है इसका। बाकी यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है ऐड कंपोनेंट्स का। तो जैसे आप इसे देख रहे हो यहाँ पे आप प्लस का आइकन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको ढेर सारे कंपोनेंट्स ऐड करने को मिल जाएंगे। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं आपको दिखाता हूँ ढेर सारे कंपोनेंट्स। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ब्रीथ का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आपको, अलार्म का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, और यहाँ पे आपको शटर बटन का भी देखना ऑप्शन मिल जाएगा। आप, आप कैमरा से क्लिक करना चाहते हैं पिक को तो यहाँ पे ये इसका भी यूज़ कर सकते हो। बाकी आप एक्सरसाइज रिकॉर्ड भी यहाँ पे देख सकते हो।
बाकी फ़ोन कॉल्स का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पे आप डायरेक्ट फ़ोन कॉल्स का ऑप्शन कर सकते हो, टॉर्च का ऑप्शन मिल जाता है आपको। और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे, आप उसे ऐड कर सकते हो। यहाँ पे सेटिंग्स की बात करें, आपको सेटिंग्स में क्या क्या देखने को मिल जाएगा, चलो वो भी चेक कर लेते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप यहाँ पे सेटिंग्स पे जाते हैं। सेटिंग्स में आपको यहाँ पे डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले डिस्प्ले के ऑप्शन को चेक कर लेते हैं। डिस्प्ले के ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे चीज़ें देखेंगी, auto sleep, menu view, brightness, watch face. Auto sleep का ऑप्शन पे जाते हैं। ऑटो स्लीप का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि आपकी स्क्रीन टाइम जो है वो कितने सेकंड्स बाद क्लोज होगी। जैसे आप देख रहे हैं बहुत जल्दी जल्दी क्लोज हो जा रही है, तो ये प्रॉब्लम से बचने के लिए आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। यहाँ चलिए मैं अभी थर्टी सेकंड्स पे लगा देता हूँ ताकि जल्दी ऑफ ना हो और मैं आपको सारी चीज़ें समझा पाऊँ इसमें। और यहाँ पे आपको जैसे आपने देख लिया ऑटो स्लीप का ऑप्शन, यहाँ पे आप सेटिंग सेट, सेट कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है मेन्यू व्यू का। आप मेन्यू किस व्यू में देखना चाहते हैं, एक ग्रिड व्यू आपको मिल जाता है, एक लिस्ट व्यू। इसे लिस्ट व्यू कहते हैं। जैसे ये लिस्ट में आ रहा है, ये लिस्ट व्यू आ रहा है। और इसे आप चेंज करना चाहते हो ग्रिड व्यू में तो आप ग्रिड व्यू चेंज कर सकते हो। बड़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है काफ़ी समझने में, तो इसलिए मैं प्रेफर करता हूँ कि आप इसे ग्रिड व्यू नहीं छोड़ के लिस्ट व्यू में यूज़ करें। तो यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन मैंने आपको ये बता दिया। बाकी अगर बात करते हैं हम यहाँ पे ब्राइटनेस के बारे में आपको बताया कि यहाँ पे आपको 550 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है, तो काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस आपको देखने को मिल जाएगी। आपको डे लाइट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। बाकी नेक्स्ट आप बात करते हैं वॉच फेसेस की। तो वॉच फेसेस यहाँ पे आपको डिफॉल्ट मिल जाते हैं जो वॉच की तरफ से आते हैं। बाकी आप कस्टम वॉच फेसेस भी आप चेंज कर सकते हो अपने ऐप के यूज़ करके। बाकी यहाँ पे कुछ इस तरह के ऐप फेसेस मिल जाते हैं, आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ जो डिफॉल्ट है। यहाँ पे ये है पहला जो मैंने लगा रखा हुआ है। और बाकी अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। मैं आपको चेंज करके दिखाता हूँ। ये दूसरा है, ये तीसरा, चौथा, कुछ ऐसे आपको वॉच फेसेस मिल जाते हैं। यहाँ से प्री डिफॉल्ट आपको ये वाला देखने को मिलेगा। जब आप न्यू स्मार्ट वॉच ओपन करेंगे तब आपको ये वाला वॉच फेस आपको देखने को मिल जाएगा। बट ये मेरे को कुछ अच्छा खास नहीं लग रहा था, इसलिए मैंने चेंज कर रखा था इसे। तो आप भी चाहो तो इसे चेंज कर सकते हो जैसे मैंने कर रखा था। तो चेंज करने के लिए सिंपली आपको डिस्प्ले पर जाना है, वॉच फेस पर जाना है और यहाँ से आप चेंज कर सकते हो इसे। तो मैंने अभी ये लगा रखा था, यही बेस्ट है मेरे लिए क्योंकि सारे ऑप्शंस में देखने को मिल जाते हैं। बैटरी परसेंटेज भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, बार बार आपको फ़ोन से चेक नहीं करना पड़ेगा। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ। तो सेटिंग्स पे जाने के बाद जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, वाइब्रेशन एंड रिंगिंग का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, मोड चेंज कर सकते हो और बाकी यहाँ पे इसका वाइब्रेशन की इंटेंसिटी आपको चेंज करनी है तो वो आप चेंज कर सकते हो। जैसे आप यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा इंटेंसिटी पे स्ट्रॉन्ग, सॉफ्ट और ऑफ। अगर आप वाइब्रेशन की ऑफ करना चाहते हो तो वाइब्रेशन ऑफ कर सकते हो यहाँ से, और अगर आपको यहाँ पे इंटेंसिटी चेंज करनी है इसकी तो यहाँ पे आप सॉफ्ट या फिर स्ट्रॉन्ग कर सकते हो अपने हिसाब से आपको अकॉर्डिंग।
बाकी नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं यहाँ पे, तो लो पावर मोड यानी कि पावर सेविंग मोड आपको देखने को मिल जाएगा। आप इसे भी यूज़ कर सकते हो। जैसे आप लगाओगे तो यहाँ वाइब्रेशन, क्विक व्यू और टर्न डाउन द ब्राइटनेस हो जाएगी यहाँ पे, यानी कि ब्राइटनेस कम हो जाएगी, वाइब्रेशन ऑफ हो जाएगा, क्विक व्यू आपका जो साइड में आता है वो भी ऑफ हो जाएगा। तो फिलहाल इसको हटा देते हैं। थिएटर मोड में जैसे आपको बता ही चुका हूँ, वाइब्रेशन और ब्राइटनेस डाउन हो जाएगी, वाइब्रेशन ऑफ हो जाएगा, तो इसको हटा देते हैं। फ़ोन कॉल्स के लिए यहाँ पे आप ओपन करना पड़ेगा। सबसे पहले आप, आप जब आपको ऐप से कनेक्ट करना होगा तब यहाँ पे आपको ये ओपन करना पड़ेगा फ़ोन कॉल्स के लिए। बाकी यहाँ कॉल रीसेट का आपको ऑप्शन मिल जाता है और ए आई वॉइस का भी ऑप्शन मिल जाता है, इसके लिए भी आपको ऐप से कनेक्ट करना पड़ेगा। बाकी स्क्रीन क्लॉक की बात करें तो जो मैंने बताया था ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपको मिलती है इस वॉच में, तो उसके लिए आपको यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे आपको एनालॉग यूज़ करना है तो एनालॉग पे क्लिक कर सकते हो, बाकी डिजिटल यूज़ करना है डिजिटल पे क्लिक। अभी मैं दिखा नहीं सकता क्योंकि रात के टाइम पे मैं इसे रिकॉर्ड कर रहा हूँ और यहाँ से आप देख सकते हैं दस बजे के बाद रात के और सुबह के आठ बजे तक ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले काम नहीं करता, यहाँ पे अपने आप ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है। बाकी बात करें तो यहाँ पे आपको फाइंड फ़ोन का ऑप्शन मिल जाता है, आप इसको ऐप से कनेक्ट कर लीजिए, आपका फ़ोन जहाँ भी होगा वाइब्रेट करने लगेगा और ये भी आपको बता देगा फ़ोन कहाँ पे है। बाकी सिस्टम की बात करते हैं, यहाँ पे सिस्टम तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, रीस्टार्ट, पावर ऑफ और रीसेट। रीस्टार्ट यानी कि आप जैसे फ़ोन में सारे ऑप्शंस होते हैं जैसे वैसे ही इसमें भी है। रीस्टार्ट करेंगे तो वापस वॉच रीस्टार्ट हो जाएगी, पावर ऑफ करेंगे तो शट डाउन हो जाएगी, रीसेंगे तो पूरी वॉच रीसेट हो जाएगी। बाकी यहाँ पे अबाउट के सेक्शन मिल जाता है, अबाउट में ऐप डाउनलोड करना है आपको इसका, तो यहाँ से आप फ़ोन में स्कैन करके ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे वज़न आपको चेक करना है कि वॉच का वज़न कौन सा है, तो यहाँ पे पूरी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी यहाँ पे इसका मेन्यू ऑप्शन पे चेक कर लेते हैं। मेन्यू ऑप्शन कुछ इस तरह का आपको मिल जाएगा जिसमें सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। आपको देखने को मिल जाएगा स्टेप्स, आपने कितने स्टेप्स काउंट किए। बाकी आप नीचे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आपको सारा डाटा इसका देखने को मिल जाएगा। आप ऐप में भी डाटा चेक कर सकते हैं। बाकी फ़ोन कॉल्स का आप जैसे बताया मैंने, इनेबल फ़ोन कॉल आपको आपको क्लिक करना पड़ेगा। बट यहाँ पे ब्लूटूथ से कभी फ़ोन से कनेक्ट किया नहीं है मैंने, तो यहाँ पे कनेक्ट नहीं होगा। आपको पहले से ब्लूटूथ से कनेक्ट करना पड़ेगा, फ़ोन से ऐप से कनेक्ट करना पड़ेगा, तब आपको ये कनेक्ट हो जाएगी। बाकी हार्ट रेट मैं आपको दिखाई चुका हूँ, इसका भी ट्रैकिंग सिस्टम आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, सारा डाटा आपको देखने को मिल जाएगा, आप ऐप में चेक कर सकते हैं। बाकी स्लीप का डाटा भी आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, एस पी ओ टू का सेम मिल जाएगा आपको। ट्रेनिंग ऑप्शंस में आपको वॉकिंग, रनिंग, साइकिलिंग, स्किपिंग सारे बहुत सारे मिल जाएंगे मोड्स। और एक्सरसाइज रिकॉर्ड्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। फिलहाल अभी कोई रिकॉर्ड है नहीं तो उसमें नो दिखा रहा है। बाकी ब्रीथ एक्सरसाइज आपको करनी है तो यहाँ पे आप ब्रीथिंग एक्सरसाइज कर सकते हो। टैप टू स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका ये ब्रीथिंग एक्सरसाइज स्टार्ट हो जाएगा, आप ब्रीथिंग एक्सरसाइज भी कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको वेदर चेक करना है तो आपको इसके लिए कनेक्टिविटी चाहिए होगी ऑफकोर्स आपके ऐप से, फ़ोन से। यहाँ पे आप वेदर चेक कर सकते हो, वेदर की अपडेट देखने को मिल जाएगी। बाकी आपको यहाँ पे शटर का ऑप्शन मिल जाता है, अपनी वॉच से पे क्लिक कर सकते हो फ़ोन में। बाकी आपको प्लेयर का ऑप्शन मैं दिखाई चुका हूँ, यहाँ से आप गाना कंट्रोल कर सकते हो अपना।
अलार्म का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आप मैक्सिमम तीन अलार्म सेट कर सकते हो। और स्टॉप वॉच का ऑप्शन मिल जाता है, टाइमर का ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे आपको, और मेंस्ट्रुअल साइकिल का भी आप ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे आपको ट्रैक रखना है उसका, फीमेल्स के लिए काफ़ी यूजफुल होता है ये, तो उसका भी ऑप्शन आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। बाकी फ्लैश लाइट भी दिखा चुका हूँ, ऐप डाउनलोड का भी आपको दिखा चुका हूँ, और सेटिंग मैंने आपको पहले ही दिखा दी थी, कुछ इस तरह की है। तो कुछ इस तरह का था इसका रिव्यू और ये थे इसके फीचर्स। I hope आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी Queries या क्वेश्चंस हों इस वॉच के रिलेटेड तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका आंसर जरूर दूंगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड से Share भी करेगा, और चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को Subscribe भी करिएगा। तो चलिए मिलते हैं कैसी नई मजेदार वीडियो और unboxing के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।